तॉमर जी के बेटे की जाँच करने कब आएगी इडी और आईटी? वोटिंग से पहले बीजेपी पर हमलावर राहूल गांधी नमस्कार मैं हूँ उन्जना और आप देख रहे हैं तक खबरदार नियूज आई शुरुआत करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर से किंद्री करसी मंत्री ननेंदर सिंग तॉमर की बेटे का कथित वीडियो जारी होने के बाद कॉंग्रिस लगातार बीजेपी पर निशाना साथ रही है सांसद राहूल गांधी ने एक बार फिर प्रधान मंत्री ननेंदर मूदी से सवाल किया है के उनकी सरकार के केंदरी मंत्री नरेंदर सिंह तॉमर के बेटे की चांच करने के लिए income tax और ED कम मद्यपरदेश आ रही है केंदरी करिसी मंत्री नरेंदर सिंह तॉमर के बेटे का एक वीडियो कॉलिंग का वीडियो फोटे बनाकर राहूल गांधी मद्यपरदेश के कई जिलों में खुले मंच से ऐलान कर चुके हैं कि मद्यपरदेश भर्षचार की राजधानी बन चुका है उन्होंने व्यापम घोटाला महाकाल लोग में हुए प्रषचार का भी मुद्दा उठाया है बीजेपी के प्रदेश प्रवक्ता राजपास सौधिया के मताबिक चुनाब के वक्त पर यह सोजी समझी साजस के तहता एडिट वीडियो को डिर्टी पॉलिटिक्स के जरिये वाइरल किया गया है इस पूरे मामले की जाच की जा रही है और दोस्यों के खलाफ कड़ी कारिवाई होगी उन्होंने यह भी कहा कि राहुल गांदी के हिसाब से कारिवाई नहीं होगी मद्यपदेश में कानून का राज है तो एवरी मंथ लेना है पहले में मैंने उनको 250 बोला है ठीक है 250 बोला है तो उसका CA आज मेरे बैंक मैनेजर को मिलेगा क्योंकि वो वहां से कनवर्ट करके आपके पास आ गया और आपके पास से वो मुनेडो में आप उसको जैसे भी बेजना है आप उनको बेजी आप तो अपने अपने एकाउंट में मंगाल इसके आप बेज देए हां तो मुनेडो में ना कम से कम 50 परसेंट रखी है अपना एकुटी स्टेक ठीक है ना मनीका मैं आज उनको बोल देता हूं कि आप चैनल कीजिए हम रेडी हैं ठीक है जी तो मैं आज शाम तक आपको करके सारा तो बता ता हूं ठीक है जी ओक बईया अठारा साल से यहां बीजेपी की सरकार है और आपने अपने आखों से इनका प्रश्टचार इनकी लूट इनकी सरकार को गहराई से देखा है हर चीज में जहां भी इनको मौका मिलता है यह पैसा बनाना शुरू कर देते हैं पता नहीं आपने यह इनका मंत्री है इनके बेटी का विडियो देखा तुमर जी के बेटे का विडियो देखा आपने देखा आपने सब के सामने विडियो कॉल पर बिना चुपाए बिना धरे मद्यप्रदेश के किसान मजदूर गरीब युवाओं का पैसा आप के सामने सब के सामने चोड़ी कर रहा है बाईो और बेहनों तुमर जी के बेटब पर नरेंद्र बोधी ने कारवाई की सी बी आई लगाई इडी लगाई इंकम टैस डिपार्टमन लगाया यहां पे पचास परसेंट कमिशन सरकार चल रही है महाकाल पॉरिडॉर में चोरी की व्यापम में एक करोड युवाओं को नुक्सान किया चालिस लोग मर गए कोई इंक्वाईरी नहीं पटवारी एक्जाम स्कैंडल में कोई इंक्वाईरी नहीं MBBS सीट बिकती है कोई इंक्वाईरी नहीं आपका पैसा जाता है सबके सामने एक के बाद एक एक के बाद एक मंत्री उनके परिवार उनके बेटे बरश्कचार करते हैं कोई काड़वाई नहीं होते हैं अब तक ले बस इतना ही फिर मिलते हैं कुछ ऐसी ही बड़ी खबर के साथ तब तक ले नमस्कार और देखते रहें दखबरदार न्यूस अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें